आज हम चावल से नाश्ता बना के तैयार करेंगे, जिसे हम एक चम्मच ऑयल में बनाएँगे। एक चम्मच ऑयल में आप दो लोगों के लिए नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही कम ऑयल में और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। स्वागत है आपका Radha rasoi में। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चावल का नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल लिए हैं और इन्हें दो घंटे के लिए भिगो दिया था। तो चावल अच्छे से फूल गए हैं। अब इन्हें मिक्सी जार में डालकर एक पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इनको पीस लिया है और एक पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हुआ है हमारा। तो अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बॉयल में निकाल लिया है। अब दूसरी तैयारी कर लेते हैं हम। तो गैस पर एक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच भर के ऑयल, एक चम्मच भर के जीरा। इसे अच्छे से चटकने देंगे। अब इसमें हम यहाँ पर डालेंगे दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च। इनको भी इसी में डाल देंगे। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, ज़्यादा तीखा खाते हो तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसको डाल देती हूँ मैं इसमें और बढ़िया से चलाते हुए इसे भून लेंगे। एक से दो मिनट भूनना है हमें। तो हमारी हरी मिर्च अच्छे से भुन गई थी। तो इसमें हम एक कद्दूकस की हुई गाजर डाल देंगे। सब्ज़ियाँ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। गाजर के अलावा अगर आपको कोई और चीज़ पसंद हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर गाजर ली है, आपको जो पसंद हो वो ले सकते हैं। इसको भी हम डालकर बढ़िया से चलाते हुए भुनेंगे। अच्छे से इसका कच्चापन चला जाए तब तक इसे हमें ऐसे ही चलाते हुए भूनना है। एक से दो मिनट ही भुनेंगे। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा प्याज। प्याज को भी मैंने बारीक कट कर लिया था। इसे भी डालकर अच्छे से चलाते हुए भुनेंगे। जब तक इनका कच्चापन ना चला जाए तब तक हमें ऐसे ही भूनना है इनको मीडियम आंच पे। गैस की फ्लेम हम हाई नहीं रखेंगे, हमको फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब यहाँ पर ले रही हूँ मैं टमाटर, थोड़े से टमाटर लिए मैंने यहाँ पर। इसे भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था, तो इन्हें भी डालकर मैं अच्छे से चलाते हुए भून लूँगी। बढ़िया से भूनेंगे इन्हें भी। टमाटर का कच्चापन चलाया तब तक ही भूनना है हमें। तो मैंने इन सबको भून लिया है। अब इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर के लिए लाल मिर्च, स्वाद अनुसार लेंगे यहाँ पर हम नमक, इसको भी इसी में डाल देंगे। थोड़ी सी लेंगे हम यहाँ पर हल्दी, इसको भी डाल दूँगी मैं और अच्छे से इन सबको मिक्स करेंगे। तो चलाते हुए मिक्स करना है हमको। मीडियम फ्लेम पे ही भुनेंगे इन सबको, क्योंकि जो मसाले हैं वो जल जाएँगे अगर हाई फ्लेम पे भुनेंगे तो। तो इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही भुनिए।
तो हमारा जो स्टफिंग है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसे अच्छे से हम यहाँ ठंडा करेंगे। थोड़े चलाते रहिए जिससे ये जल्दी ठंडी हो जाएगी। गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है और इसे हम अब ठंडा होने देंगे। अब इधर चलते हैं हम, जो हमने चावल का बैटर बना के रखा था तो उसमें कुछ सब्ज़ियाँ ऐड कर लेते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर मैंने प्याज लिया है, दो से तीन हरी मिर्च ली है और टमाटर लिया है। इसे डाल देते हैं इसमें। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर हरा धनिया लिया है। इसमें भी आप सब्ज़ियाँ अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है वो सब्ज़ियाँ ले सकते हैं। स्वाद अनुसार लेंगे नमक और इन सबको डालकर अच्छे से करेंगे मिक्स। चम्मच की हेल्प से चलाते हुए इन्हें मिक्स कर देंगे। तो मैंने इसे मिक्स कर लिया है, हमारा घोल बनके तैयार है। अब चलते हैं गैस की तरफ़। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें एक चम्मच भर के ऑयल डाल लेंगे और इसे अच्छे से फैलाएँगे हम। तो सारे पैन में ये ऑयल अच्छे से लग जाए, बस ऐसे हमें फैलाना है। अब जो बैटर हमने बना के रखा था उसे इस पैन में हम डाल देंगे। एक से दो कड़छी भर के बैटर को हमें इसमें डालना है और अच्छे से फैला देंगे। बहुत ही आसानी से फैल जाता है, इसमें कोई परेशानी नहीं आती हमें। देखिए कितनी आसानी से फैल गया है। मेरा पैन यहाँ पर बड़ा है, आप चाहे तो छोटा पैन भी ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से सेट होने देंगे। एक से दो मिनट ऐसे ही रहने देंगे जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। तो ये सेट हो गया, आप देख सकते हैं चारों तरफ़ से। अब जो हमने स्टफिंग बनाकर रखी थी गाजर की, वो इसमें डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम फैला देंगे इस पर बिल्कुल भी हमें यहाँ पर जगह नहीं छोड़नी है, पूरा फैलना चाहिए। तो मैं इसे सारे पे फैला दूँगी, आप देख सकते हैं। बिल्कुल भी साइडों में कहीं भी हमें जगह नहीं छोड़ेंगे, चारों किनारों पे अच्छे से फैलाएँगे इसे। तो हमारी जो स्टफिंग है वो बढ़िया से मैंने फैला दी है, आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर लूँगी जो हमने बैटर बचा हुआ है हमारा, वो बैटर भी हम अब इसी के ऊपर डाल देंगे। जो हमारी स्टफिंग है वो अच्छे से कवर हो जाए। तो थोड़ा थोड़ा करके आराम से डालेंगे हम। इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा लेकर बैटर इस पर फैला देंगे। सारी जो स्टफिंग है वो अच्छे से कवर कर देंगे हम। तो मैंने यहाँ पर जो बैटर है वो सारा इस पर फैला लिया है, आप देख सकते हैं, और इसे अच्छे से कवर कर दिया है। अब एक से दो मिनट हमें इसे ऐसे ही पकाना है और गैस की फ्लेम का ध्यान रखें कि इसे हमें मीडियम ही रखना, हाई बिल्कुल नहीं रखेंगे। अब इसमें हम ढक देंगे थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट ढककर पकाएँगे। बहुत ही अच्छे से बन के तैयार होता है चावल का नाश्ता। हमें यहाँ पर पाँच मिनट हो गए थे तो हम इसे चेक कर लेते हैं हमारा जो नाश्ता सिका है या नहीं। तो मैं इसे आपको पलट कर भी दिखा देती हूँ। बहुत ही आसानी से पलट जाता है, आप खुद ही देख सकते हैं कितनी आसानी से पलट गया है। और ये बहुत ही अच्छे से सिका है अंदर से, बिल्कुल भी जला नहीं है।
बस इसी तरीके से हमें पाँच मिनट और सेकना है इसको। वापस इसे कवर कर देंगे हम और कवर करके पाँच मिनट और सेकेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम ही रखेंगे, हाई बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गए थे तो हमारा जो नाश्ता है वो सेक कर हो गया तैयार। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए कितने अच्छे से बन के तैयार हुआ है। आप इस नाश्ते को कभी भी बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं या फिर मॉर्निंग में बना सकते हैं, या आपको छोटी मोटी शाम को जो भूख लगती है उसमें भी आप इसे बना सकते हैं। तो मैंने आपको ये दोनों साइड दिखा दी, दोनों साइडों से बहुत ही अच्छे से सिक के तैयार हुआ है हमारा नाश्ता, बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। मैं अब इसे आपको कट करके भी दिखा देती हूँ। आप किसी भी शेप में इसे कट कर लीजिए, जैसा शेप आपको पसंद हो आप उसे उस शेप में कट कर सकते हैं। तो मैंने इसे यहाँ पर कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखा रही हूँ कितना सुंदर लग रहा है देखने में। जितना सुंदर देखने में लग रहा है उतना ही tasty होता है ये और हेल्दी भी होता है, क्योंकि इसमें हमने बहुत ही कम ऑयल का यूज किया है। आप देख सकते हैं एक चम्मच में ही ये हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो इस तरीके का नाश्ता आप कभी भी बना सकते हैं। किसी भी सब्ज़ी के साथ सर्व कीजिए या फिर किसी भी चटनी के साथ, जैसे मन करे आप उसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं। तो एक बार ये चावल के नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको जो मेरी रेसिपी वो कैसी लगती हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। राधे राधे।